Hello mom and dads, welcome back to my channel. So आज इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे छोटे बच्चे के जीभ को कैसे साफ़ करें, छोटे बच्चों के जीभ को क्यों साफ़ करना ज़रूरी होता है एंड कुछ टिप्स भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। सो टंग क्लीनिंग की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सो वीडियो को आप लास्ट तक देखें जिससे आप कोई भी इम्पोर्टेंट टिप्स को मिस ना कर पाएँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड मैं चाहती हूँ कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स के साथ शेयर करें ताकि उनको इस इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चल सके और वो अपने बेबी का ज़्यादा अच्छे से अच्छा ख्याल रख सके। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सामरीजा बेबीज़ केयर चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस की न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
बच्चे की जीभ की सफाई क्यों ज़रूरी होती है? छोटी उम्र से ही शिशु की जीभ की सफाई बेहद इम्पोर्टेंट होता है। हम सभी के जीवन में रोज़ाना मुंह की सफाई के साथ साथ जीभ को भी साफ़ करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना जाता है। सेम उसी तरह छोटे बच्चों की भी जीभ की सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप अपने बच्चे के बचपन से ही उनकी जीभ की सफाई, मसूड़े की सफाई, उनके पूरे मुंह की सफाई अच्छी तरीके से करते हैं तो आपके बच्चे को कभी भी कैविटी की प्रॉब्लम नहीं होगी और वह मुंह की बदबू से और संक्रमित बीमारियों से हमेशा बचा रहेगा। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगी कि आप अपने बच्चे को बचपन से ही जीभ की सफाई करें। छोटे बच्चों की जीभ की सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि छोटे बच्चे सिर्फ माँ का ही दूध पीते हैं और दूध जब वो पीते हैं तो जीभ में एक वाइट कलर का परत जम जाता है जिसके कारण बहुत सारी बीमारियों का आशंका भी हो जाता है। सो इसलिए आप अपने बेबी के जीभ को ज़रूर साफ़ करें। जब भी आप अपने बच्चों को दूध पिलाएं तो एक कॉटन के कपड़े से उनके जीभ को अच्छी तरीके से साफ़ कर दें। बच्चे की जीभ साफ़ करने का सही तरीका, आपके बच्चे के दांत हो या ना हो लेकिन मुंह और जीभ की सफाई रखना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। अगर आपको अपने बच्चों के मुंह और जीभ को साफ़ करने का सही तरीका नहीं पता है तो हमने कुछ टिप्स दिए हैं, आप उन्हें फॉलो ज़रूर करें। जो हमने स्टेप बताया है उसी स्टेप में आपको फॉलो करना है। यह तरीका बच्चे की जीभ की सफाई के लिए बेहतरीन उपाय माना जाता है। तो चलिए जानते हैं। नंबर वन, अपने बच्चे की जीभ को साफ करने से पहले आप अपने हाथों को अच्छे से धो लें। मुंह की सफाई के प्रोसेस को शुरू करने से पहले ये मेक श्योर कर लें कि आपके हाथ सही तरह से साफ़ हो। आप चाहें तो बच्चों की जीभ की सफाई के लिए उंगली पर किसी कपड़े को लपेट सकते हैं या रेशम की तार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेडिकल स्टोर में उपलब्ध जीभ की सफाई के लिए विशेष प्रकार का एक उपकरण मिलता है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। नंबर टू, यदि आप रेशम की तार का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे गुनगुने पानी में अच्छे से भिगो लें और उसके बाद अपनी उंगली पर बांध लें। इसके बाद बच्चे को किसी आरामदायक जगह जैसे क्रेडल, क्रेडल मीन्स शिशु का पालना में लिटा दें। अब उसका मुंह खोलें और अपनी उंगली से जीभ व मुंह की सफाई करें। नंबर थ्री, आराम से नवजात शिशु के मुंह को खोलें और साफ करने के लिए अपनी उंगली को अंदर डालें। नंबर फोर, उंगली के मुंह के अंदर जाने के बाद बेहद आराम से सर्कुलर मोशन में जीभ को हल्के से साफ करें। नंबर फाइव, बच्चे की जीभ की सफाई के बाद उसके दांतों व मसूड़ों की मालिश करें। नंबर सिक्स, मसूड़ों में जमे मैल की सफाई के लिए आप गम क्लीनर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। हालांकि यदि गम क्लीनर में मैल नहीं हटता है तो किसी डॉक्टर से संपर्क करें। फ्लोराइड टूथपेस्ट या अन्य फ्लोराइड युक्त चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि बच्चा उसे निगल भी सकता है। इस प्रोसेस को रोज़ाना बच्चे को दूध पिलाने के बाद या अगर आपका बच्चा बड़ा है तो उनको खाना खिलाने के बाद अपनाएं। नंबर एट, बच्चों की जीभ और कैविटी की सफाई के लिए डॉक्टर बच्चों के लिए बने एक विशेष प्रकार के ब्रश के इस्तेमाल की सलाह देते हैं। अपने बच्चों के लिए टूथब्रश चुनने से पहले एक बार डॉक्टर या डेंटिस्ट से ज़रूर संपर्क करें। बच्चे की जीभ की सफाई के लिए टिप्स। बच्चों के मुंह के बेहतर स्वास्थ्य के लिए कुछ टिप्स का पालन जरूर करें। नंबर वन, बच्चे की जीभ की सफाई डेली दो बार करें। अपनी ही तरह बच्चों की मुंह की सफाई सुबह और रात में सोने से पहले करें। खाना खाने के तुरंत बाद बच्चों को ब्रश ना करवाएं, इससे उसे उल्टी हो सकती है। नंबर टू, दिन में कई बार बच्चे की मुंह की सफाई की कोई ज़रूरत नहीं होती है। कई माता-पिता हर बार खाना खिलाने के बाद बच्चों के मुंह को साफ करते हैं। नंबर थ्री, जन्म के कुछ दिन बाद से ही बच्चों की जीभ की सफाई करनी शुरू कर देनी चाहिए। इससे एक अच्छी आदत बनने की भी मदद मिल जाती है। नंबर फोर, कपड़े और रुई दोनों से बच्चे की जीभ की सफाई करके देखें। उसके बाद आप ये मेक श्योर करें कि आपको कौन सा तरीका बेहतर और आसान लगता है। नंबर फाइव, बच्चों की मुंह की सफाई के लिए हर बार नई रेशम की तार व रुई का इस्तेमाल करें। यदि आप किसी कपड़े का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ध्यान रहे कि वह धुला हुआ हो। नंबर सिक्स, हमेशा बच्चों के मुंह की सफाई से पहले अपने हाथों को गुनगुने पानी में साबुन से धोएं। इसके बाद साफ तौलिए से अपने हाथों को सुखाएं। बच्चे में संक्रमण या कीटाणु ना फैले, इसके लिए अपने हाथों का सफाई का विशेष ध्यान दें। सो, इस टिप्स को आप फॉलो करके अपने बच्चे की मुंह के अच्छे तरीके से आप सफाई कर सकती हैं।
आपको अपने बच्चे की डेली मुंह की सफाई करनी है दूध पिलाने के बाद, और अगर आपका बच्चा बड़ा है तो खाना खिलाने के बाद ज़रूर मुंह का सफाई करें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारी इस वीडियो को बहुत ज़्यादा बेहतर बना देगा। और अगर आप किसी भी एक पेरेंट को शेयर करते हैं तो किसी भी पेरेंट्स का हेल्प करेगा। सो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। सो गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.